दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में gmail app से कोई भी जो है ईमेल सेंड नहीं हो रहा है, कोई भी ईमेल नहीं जा रहा है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सही करेंगे ये इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, आप अपने फ़ोन में एक बार फ़्लाइट मोड लगा लीजिए और फ़्लाइट मोड हटा दीजिए, ठीक है। इसके बाद आप जा करके जो है देखिए आपके में जा रहा है ईमेल कि नहीं। फिर भी नहीं जा रहा है तो आप यहाँ से चले जाइए गूगल प्ले स्टोर में। गूगल प्ले स्टोर में जाने के बाद आप यहाँ पर जीमेल लिख करके सर्च कर लीजिए और जीमेल लिख करके सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पे जीमेल दिखाएगा। अगर आपका ऐप आउटडेटेड है तो आपको यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन दिखाएगा, आप क्लिक करके इसको अपडेट कर लीजिए। उसके बाद आप जा करके देखिए ईमेल जा रहे हैं कि नहीं। फिर भी नहीं जा रहे हैं तो फिर आपको क्या करना है, आपको जाना है फ़ोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद क्या है, आपको यहाँ पे SIM cards and mobile networks पे क्लिक करके एक बार ये भी देख लेना है कि आपके में जो डाटा सिम लगा है वही सिम यहाँ पे लगा होना चाहिए जिसमें रिचार्ज है। ओके, अगर कोई और सिम लगा है जिसमें रिचार्ज नहीं है तो आप क्लिक करके वो सिम लगा लीजिए जिसमें रिचार्ज है आपका, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे बैक कर लीजिए और यहाँ से आप नीचे की ओर स्क्रॉल करिए। नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आपको एक ऐप्स का ऑप्शन दिखेगा, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद आपको मैनेज ऐप्स पर क्लिक करना है। मैनेज ऐप्स पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जीमेल ढूंढ लेना है, ठीक है। तो आप यहाँ पे स्क्रॉल करके जीमेल ढूंढ लीजिए या फिर आप ऊपर भी लिख करके सर्च कर सकते हैं। ये रहा जीमेल, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे क्लियर डाटा का एक ऑप्शन दिखेगा, आप इस पर क्लिक करिए और यहाँ पे क्लियर ऑल डाटा कर दीजिए, ओके, और यहाँ पे ओके कर दीजिए। और उसके बाद आप जाइए अपने जीमेल में, देखिए आपको आपका ईमेल जा रहा है कि नहीं। फिर भी नहीं जा रहा है तो आपको क्या करना है, आपको वहीं पर चले जाना है वापस, ओके, यहीं पे मतलब जीमेल में चले जाना है ऐप इन्फो में, और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा रिस्ट्रिक्ट डाटा यूसेज का, आपको इस पर क्लिक करना है। आपको एक मोबाइल डाटा का ऑप्शन दिखेगा, देख लीजिए आपसे गलती से ये अनचेक तो नहीं हो गया। यहाँ पे आपको क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना है इसको और यहाँ पर ओके कर देना है। यहाँ पे इसको सेलेक्ट करने के बाद ओके कर लीजिए और उसके बाद आप अपने जीमेल को एक बार फोर्स स्टॉप कर दीजिए। और अब आपके फ़ोन में जब आप जीमेल से कोई भी मेल भेजेंगे तो आपके में जाएगा, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। क्योंकि आपने जीमेल का क्लियर डाटा कर दिया था, इसीलिए अब आप जब जीमेल ऐप ओपन करेंगे तो आपको न्यू इंटरफेस मिलेगा इस टाइप का। यहाँ पे आप गॉट it पे क्लिक करेंगे, टेक मी टू जीमेल पे क्लिक करेंगे, आपका जीमेल ऐप ओपन हो जाएगा और उसके बाद आप ईमेल भेज सकते हैं। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस। ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए मैं मिलता हूँ आपसे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।